अब स्क्रीन को तोड़ा में उपर कर लेते हूं के चलो तो इंडिकेटर्स ऑफ एकोनोमिक डिवलप्मेंट तो यहां पर शुरुवात होती है कि डिवलप्मेंट को किस तरीके से मेजुर किया जाए यहां पर कुश्चन तो आना चाहिए ना कंसेट बदा अपने ने डेफिलेशन पढ़ी अपने ने चारिक्रिस्टिक बढ़ा बट वोड़ा किसे चलिगा के डेश में देफलप्मेंट हो रहा है नहीं हो रहा है So, यहां पर a rise होता है, सबसे पहला indicator, that is national income, rise in national income, growth rate of national income, देखो यह सबसे पहला indicator था, देखो ऐसा माना जाता था generally, क्योंकि दूसरे indicators नहीं थे, ऐसा समझो, सबसे पहला indicator हम लोग यही मानते थे, that is a growth rate of national income. और हम लोग ऐसा देश के अंदर मानते थे, कि अगर national income बड़ेगी, तो economic development बड़ेगा, अगर national income कम होगी, तो economic development क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा. So generally, इस तरीके से ही measure किया जाता था, economic development को पहले, चलो, अब हम लोग इसका introductory paragraph देख लेते हैं, क्या लिखा है? देखो, जैसे कैसे temperature अपने चेक करते हैं, कि हमारा fever कैसा है, क्या है, तो बस, development को भी चेक करने के लिए हमारे पास, क्या था? Growth Rate of National Income, सबसे पहला indicator. देखो, क्या लिखा है? Has the country achieved economic development or not? If so, how fast is that taken place? How much is the economic development of a country? To know and to measure it, we should consider various factors. Such factors are identified as an indicators of the development, economic development. Measuring Roads भी बोल सकते हूँ, Standards भी बोल सकते हूँ. क्या-क्या बोला जा सकता है इनको? Indicators बोले, या फिर Measuring Roads बोले, या फिर Factors बोले हम लोग. Measuring Roads बोलो, या फिर Factors बोलो, या फिर Standards बोलो. So, कुछ भी कहा जाता है इसको, जो भी बोला चाहूँ, अब बोल सकते हो. These indicators, indicator का मतलब ही यह होता है, जो indicate करें, कि देश में कितना development है. These indicators which measure the rate of economic development and its extent can be presented in numerical and statistical terms. As you all know, कि even growth rate of national income भी इसमें देखा जाता है, numerical form में. मैं बोलती हूँ न, GDP, देश का, that is, for example, 2 lakh crores. So, that is what, numerical form में है न, और even statistical terms में क्यों बोला है, कि even अगर हम लोगों को comparison करना हो, different countries का या क्या, तो भी हम लोग ऐजी तरीगे से पर सकते हैं. Next, कि या लिक रहा है, दो, sorry, through these indicators, a comparison of two countries and two time periods. So, देख, हम कंपारिशन करी रहे हैं, कि आज के ताइम पर, 2020 में, ये जो quarter हुआ, So, सरकार ने अपना वादा पूरा किया, double digit GDP का, चाहे positive हो, चाहे negative हो. It doesn't matter actually for the government, लेकिन सरकार ने जो बादा किया था, कि yes, double digit का GDP वो लाकर रहेगा. So, yes, ला लिया, सरकार ने, it's minus, it's negative, 23.9 GDP, जो हम लोग क्या कर रहे हैं, दूसरे सारे time periods, जैसे last, कुछ, years का, अगर हम लोग comparison करें, तो सबसे lowest GDP ये quarter का आपको देखने को मिलेगा. Right? तभी को सुना है, ये सारी चीज़ें सब लोग ने, बहुत चडचाय हो रही है ये सारी चीजों पर. So, everyone knows about this? Yes or no? Everyone know about this? So, सरकार किस तरीके से मीडिया गा यूज कर रही है, और ये जीडिपिको, इसके रिलेटेट तो कुछ दिखाया ही नहीं जा रहा है, कुछ बताया ही नहीं जा रहा है, का रही है, किस तरीके से कर रही है, किस तरीके से कंगना रहनात और शिव सेना का चगड़ा हो रहा है, किस तरीके से क्या हो, बस TV चैनल पर वही सारी चीजों दिखाई जा रही है, बस वही अटेंशन किया रहा है, और सरकार के बारे में यहां पर GDP-related तो कोई discussion ही नहीं हो रहा है, कोई highlight ही नहीं कर रहा है कि यार हमारे देश का minus में चला गया है, और यहां पर कुछ भी नहीं है, और यहां पर कुछ भी नहीं, actually, so this is actually the case of the 2020, so आप सभी को I think so यह सब चीजे पता ही होगी, आप लोग अगर news channels, यहां पर आप Instagram, और यह सारी चीजे चट्चाहे में चल रही है बहुत जादा ही है, सब लोग aware है सब चीजों के related, yes or no? सब लोग I think Instagram और यह सब कुछ यूस करते ही हो, YouTube पे देखते रहते हो, यह सब वीडियो पगयर है, yes ma'am. So, कैसी condition हो चुकी है, आप सोच सकते हैं, और हम लोग किस time की पढ़ा ही कर रहे है, just imagine, कि हमरा education pattern कैसा है, हम लोग समझ रहे है, growth rate of national income, कि वाई उसकी वज़र से economic development होता है, and nowadays इतने सारे अलग-अलग तरीके आ चुके हैं, और अभी तक हम लोग यही चीज़ पढ़ रहे हैं, कि देश के economic development क्या होता है, देश में GDP क्या होता है, 12 वाले बच्चों को यह चीज़ समझाई जाहें, मतलब आप सोचो, कि हम लोग की education कितनी पीछे, चलो, कोई बात नहीं, अभी हम लोगों को एक्जाम देनी हैं, तो हम लोगों को बढ़ाना ही है, इस चीज़ के related, अभी हम लोगों को यह सब चीज़ के related, और क्या चल रहा है, किस तरीकिस economy में चल रहा है, क्योंकि आप ऐसे सोचों कि आप बहुत, मुलब, सारी चीज़ों का आप लोगों को एक्षपरियंस क्या है, तो वेदर इस बढ़ानाईज़ेशन, और अभी जो 2020 का सीन है, तो आपने एकनोमी के हर एक फैक्टर को आपने एक्स्पेरियंस क्या है, तो इस वेरी एज़ी अच्छली, यह सब्जेक्ट पुरा आपके ली क्या हो जाता है, बहुत एज़ी हो जाता है, समझना है, क्या है, हम लोग यही चीज़े देख रहे हैं हमारे आपको के सामने, ओके चला, क्या लिख रहे हैं यहां पर, Just as Thermometer measures the changes in the temperature of the human body and records its development indicators measure the country's development, इसी तरीके से हमारी को यहां के इंडिकेटर्स दिये गए हैं, हमारे बुक के अंदर, उन इंडिकेटर से हम लोग development को measure करेंगे, So, some of the indicators of the economic development are as follows, So, सबसे पहला क्या है, That is the rate of growth of national income, और आज अपने को इसी चीज़े को पर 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 ना, आपको आपको दिया है के rate of growth of per capita income, Third, that is the quality of the life, That is the physical quality of the life index, And fourth one, that is human development index. These four indicators related, आपको डीटेल में स्टेटर में बताया गया है, But it's not detailing नहीं किया, Actually, because national income already आप 11th standard में chapter पड़ते हुए है हूँ, So, what is national income? Can anyone tell me the definition or कोई example अगेरे आप भुजे बता सको कूँ कुछ? National income, बत easy language में आप बोल सकते हूँ, जन्वरी, Anyone? National income पोरा chapter पड़ते हुए हूए हूँ, बते हुए हूँ, The total income of a country? What are you talking about, Rut believers? The total income of a country? Very good. If everyone is speaking a language, That is a total income of a country. But this is actually calculated as per the production. Right? Goods or services. The monetary value is considered the income of a country. To how many methods are there actually? कितने मेफ़द से नाशनल इंकम यह थी विचार दे तोड़ा जोड़ से फ्लीज अबास नहीं आगी हुझे तोड़ा सोड़ से पूंपने मेफ़द से नाशनल इंकम यह थी विच्टिफार अच्ट्छी विच्ट्छ झार फ्लीज फस्ट प्रॉद आख एंपनी यह थी विच्ट्छ नुड़ाओ इन आउले चुछड़ाद इस प्राद के आज खालोग यह थी विच्ट्छ विच्ट्ट्ट्ट्ट्टि इसके ये तीनों मैसद्स रिलिटेब फोडी चट्चाए करेंगे हम लोग सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले डेफिनेशन लिखेंगे नेशनल इंकॉम की सबसे पहले वोडेशनी था फिलिटरी वाले ये कुम की एंकॉम प्रेशनी बॉपनींशन विदन थीज़ रूदी पूल्ड लेशन प्रेशन सबसे तिनिर्ट आंदिन एलिए इयू this is actually the short definition we are considering what is national income national income equals to monetary value of finished goods and services produced in India in all three sectors in all three sectors within one year from the 1 year under these three sectors how many finished goods and services produced the monetary value is considered as a national income right so am I clear with this definition everyone clear yes within one year finished goods and services production in India we have three sectors whether it is agriculture industries or services in these three sectors within one year within one year many finished goods we are considered finished goods and services and these finished goods and services which are produced what is considered what is considered what is considered its monetary value considered what is considered national income like I said 2000 lakh crores national income so what does this mean this is a monetary value 2 lakh crores 2 lakh crores rejoin what are you saying rejoin I am rejoin this concept we will learn 2 lakh crores this is a monetary value of goods and services finished goods and services produced in India in all three sectors within one year it is 2,000 lakh crores finished goods and services are made within one year this is actually the national income I have taken an example here this is 2,000 lakh crores okay students so we are studying national income definition right now let me tell you generally if national income increase if if national income remains constant for 14 years then what happens decrease decrease or increase decrease increase decrease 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 जो आप लोगों को अल्रेडी पता है आप अपने लैंग्वेज में इजी तरीके से लिख सकते हो एक बाग मुझे कहनी थी कितने जन्दों ने लोयल्टी के साथ पॉवर्टी चेप्टर लिखा है टेस्ट क्योंकि मुझे न मजा आ गई पेपर चेक सरने में आप लिखा काफी अच्छा है मैदब जैसे मैने स्टेट मेट्पेट में पूचि थी और सभगों लिखा अच्छा है लेकिन मुझे पता चल गया इसने क्या किया है स्क्रापिइ regional कितने भी कुछ भी हो सो हम लोग टीचर्स है नहीं लोग आप पता चल जाता है मैं नाम अनॉंस नहीं करना चाहूंगी ऐसे सब के सामने बट आइनो वेरी वेल इसने क्या किया है बट तच में जितना भी मैंने पेपर स्टेक किया अई लिटरली फील वेरी गुट कि आप लोग ने जैसे स्टेटमेंट्स वगेरे अच्छे से लिखा है प्लीज ट्राइ और अच्छी से ट्राइ करो मैं तो बोलती है और अच्छा लिख सकते हो आप लोग जितना मैंने फर्स्ट पेपर दिखा थो और सेकिंड पेपर का जो डिफरेंसेस मुझे दिखे तो बहुत अच्छे थे अच्छली और आप लोग में केपेबिलेटी तो है ऐसा नहीं है के नहीं है केपेबिलेटी लिख सकते हो जबर्दस्त का थोड़ी प्रेजंटेशन्स वगेरे भी ध्यान दो ठीक है और ग्राफ्स में काफी जनों ने मिस्टेक की थी उस चीज को में बताऊंगी अग्राफ्स में बताऊंगी अग्राफ्स में बताऊंगी सबसे पहले आम लोग इस चीज को इसको डिसक्षा करें ग्रोग रोग्ष रेट अशनल इंकम क्या लिख रहे यह पे अगर्दि दिस इंकेटर अपे अचांट्री लिख ठत्री आम इरोगे। हैं पोलivos के अडिए ओर। एंपने और हना झायेगा? इफ कर्पाश़ इस प्राश़ झायें शुंगे सादर सिर्टर अटिए। एंपने उसर सिर्टर आ ज सिर्टरत्तिया भेवांगा? तो अगर नेशनल इंकम कंटिनियों दी बढ़ती है लोंगर पिरियद के लिए तो कहा जाएगा कि अपने देश में भई क्या हो रहा है हमारे देश में तो एकनोमिक डिवलाप्मेंट हो रहा है चिक है इफ तरेट राइस इनननल इंकम इस हाए गड़ देवलाप्मेंट इस तो बाइट अगर नाशनल इंकम का रेट जादा है और नाशनल इंकम का रेट बर रहा है लेकिन लोवर रेट से जैसे पर एक्जम्टल एकसा बतां तो कि पहले पर आधा एवरी यह 5 परसंटेज यह 10 परसंटेज से लेकिन कुछ लास्ट यर से इंक्रीज हो रहा है लेकिन किसमें लोवर रेट से दो परसंटेज से तीन परसंटेज से ऐसे लेकिन पहले पर्णा था पाच परसंटेज से दस परसंटेज से तो एकनोमिक डेवलाप्मेंट भी क्या हो जाएगी दीरे दीर but at the lower rate. बढ़ रही है, लेकिन कम रेट से बढ़ रही है. The rate of development is low. If national income does not rise, अगर बढ़ी नहीं रही है national income, then it depicts, it shows the state of stagnancy. क्या बोला जाएगा? Economic development क्या हो जाएगा? रुक जाएगा. So the state of stagnancy. And if national income decreases, then there is under development of a country. Right? और a negative development. देखु, क्या चार चीज़े याँपे बताएगे जन्र जी? National income, 5. Economic development, 5. National income increases, is, but at lower rate. Economic development, rise at lower rate. और तीखरी चीज़ बताएगे है, National income, अगर क्या हो जाएगा? Does not rise. Okay. Does not rise. Then economic development, क्या हो जाएगा? Standage. And national income decreases. क्या हो जाएगा? So क्या हो जाएगा? Under development or negative development. Okay. ये चार चीज़े बताएगे हैं. First, second, third and fourth. According to this indicator, real income and not money income is taken into consideration. Yes. Here, current prices नहीं लिये जाते हैं. Actually, current income नहीं लिये जाते हैं. And it can also be called as a monetary income. आप लोगो नहीं वो index number chapter में पढ़ा होगा न? Days, year and the current year prices. पढ़ा है वो chapter number one statistics में. Yes, ma'am. उसके अंदर धाना base year और current year. So current year के prices and all नहीं लिए जाएगे यहाँ पर. समझे? किसके लिए जाएगे यहाँ पर क्या क्या चूंसिड़ेट किया जाएगा? Base year लिया जाएगा. Base year. क्या लिए लिए करने लिएगा हैंस national income is calculated not at current prices but at the constant prices. Constant prices means that is the base year. Okay? So में लिए लिए जू. So यहाँ लिए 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 लिएगे लिएगे. National income is calculated on base year prices. current prices पे नहीं लिए जाता है. कभी भी. कभी भी calculation करना होना है तो base year के prices को ही considered किया जाता है for the study, for the measurement. चिक है? अब यहाँ पर आपको table दिया है. country दिया है और annual growth rate of national income in percentage दिया हुआ है. अब क्या लिखा है यहाँ पर? Norway. Norway का है खाली 2.2% growth rate of national income. America का है 2.4% only. Shri Lanka का 4.5%. China 7.3%. India 7.3%. And Pakistan 4.7%. So, हमारा तो सब से देश आगे चल रहा है यहाँ पर तो. Growth rate of national income ने every year 7.3% का आपको growth rate देखने को विल रहा है. और यह present किया है SORTS, World Bank and Economic Survey 2015-16 के पॉर्ड़ी. यह table पूची थी. 2020 के उसमें. 2020 के paper में, March अभी जो था paper, उसके अंदर यह वाली table पूची थी. और बोला था, बार ग्राफ बनाओ. और सोर्स नहीं दिया था उसके अंदर. तो मैंने आपको बोला, अगर सोर्स अगर नहीं दिया जाता है, तो अपने को नहीं लिखते रहा है. और इसमें बार ग्राफ बनाया. अब मेरे को बताओ, यह टेबल देखकर, के सबसे अच्छा, सबसे हायेस्ट रोओ रेट आपनायानल इंकम कोंसे कंटरी का है? यहां कॉंसे कंटरी? इंडिया और चांटी. यह टेबल में तो ऐसा शो हो रहा है. अब मेरे को सच में बताओ. सच में किसका है? अनुर्वेता है. नौर्वे का और अमेरिका का राइट ऐसा क्यों है वो डेवलप्ट कंट्री इसके लिए हां वो डेवलप्ट कंट्रीज है और अल्रेडी डेवलप्ट होने के बावजोद भी एवरी यूर उनकी नाश्नल इंकम 2.2 या 2.4 परसंटेज से बढ़ रही है तो क्या खराब है या डेवलपिंग है तो 7.3 परसंटेज अगर बढ़ आये तो इंडिया कोई तीर नहीं मार रहे है समझे तो वो डेवलप होने के बावजोद भी 2-3 परसंटेज एवरी यर अगर बढ़ आये ग्रोथ रेट होगा नाश्नल इंकम का तो बोल वो अच्छे हुए ना अब देखो तो आपके टेबल में भी यही चीज लिखी है यह अब लर एक्परेशन डैट इस अनालिसिस काफी बच्चे क्या करेंगे और इंडिया का गो तो जो बर्दस ग्रोथ रेट हैसा अनलिसिस करके लिख रहे हैं अरे बाई साब तुमारा ध्यान तो दो अधर टेबल में के अर्वे और अमेरिका थोड़ा सा तो लगाओ कॉमन सेंस तो बच्चे क्या कर देते हैं यहां पर मिस्टेप कर देते अनलिसिस में जो जो टेबल में दिया हुए बस वाई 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 लिख चले आपके इसा नही लिखना होता है कभी भी हम लोगों को टेबल को समझ desirable अजार नहीं कि आंडुकम है चुछ कंई सब्सक्तर से का celebrating कि इंड वाई गाई व्याए जो एक तुर संब्सक्राइबल के चाउल पके सब्सक्च बाटन को से कि इंडिये खियंगा वाई इनतरि और तुके तरूड की जो कर दे अर्डील्दक सिल आगर दे शोडे वाई थ इंडिया इस वन ओफ द फास्टेज्ट डेवलपिंग कंफ्रीज अव द बर्ड बाई सब्सक्राइब यह किसकी बात हो रही है 2015-16 की अभी का हाल इसा नहीं है इंडिया का अना अभी का नहीं है इसा हाल अभी तो इंडिया वस्ट कंट्रीज में आरे है वही एल्स कंडिशन क इसके उसमें तेख़्ोर कंट्रीज और घ्टीप के मामले में भी वर्स्ट कंट्रीज में इंडिया की हो रही है 2015-16 की अभी की चंचा नहीं हो रही है impressive growth rate है and then also 2-3 percentage annual growth rate every year rise होना, it's very good for the country. So, it should be remembered that the countries like Norway, America had impressive growth rate already though they are growing at the 2.223 percentage per annum in the present. So, this is what I have told you here, we will write the analysis in this way. Right? And I have asked the table in 2020 and shared with you about the time of the graph and the time we have to focus on the aspects and the data table. I have not made a data table and I think so, that I have given 4 marks in the past 5, in which children, in the graph, they don't understand the analysis.